हेलो बी ए फोर्थ सेम आज हम लोग communalism and partition of India वाले टॉपिक को डील करेंगे। बच्चों फिफ्थ यूनिट का ये सेकेंड या थर्ड टॉपिक है। बच्चों, आज हम लोग <clears throat> इसमें ये देखेंगे कि संप्रदायवाद ने किस प्रकार से डिवीज़न को अनिवार्य बना दिया, partition को अनिवार्य बना दिया। मतलब आज़ादी तो मिली but in the cost of division और partition. तो क्या परिस्थितियाँ परिस्थितियाँ थी? हम अंग्रेज़ों को डिवाइड एंड रूल की पॉलिसीज़ का ऊपर एक दोषारोपण करते हैं कि उन्होंने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी लगाई, पर क्या हमारी कुछ कमियाँ नहीं थी जिसके कारण ये partition हुआ? इन सारी चीज़ों को आज हम लोग इस टॉपिक के अंतर्गत देखेंगे। That is communal politics and partition of India. Communal politics was never in the uh, never the part of Indian society. It was totally absent before British government. देखिए, कभी भी भारतीयों के आ, समाज में आ, आ, कोई दो चार दस वर्ष तो हुए नहीं थे मुस्लिम समाज को भारत में आए हुए। आप मोटा मोटा पकड़े तो बारह बारहवा बारह सौ छः से लेकर के और अंग्रेज अगर आ गए उस अवधि को मान लें सत्रह सौ सत्तावन वाली, तो उस अवधि तक भारत में जो है मुस्लिमों का राज था। तो कहीं पर भी इस तरीके की रॉयट्स टाइप की चीज़ें नहीं देखी गई थी। दंगा या डिवीज़न या Communalism जिसको कहते हैं, संप्रदायवाद जिसको कहते हैं, वो नहीं देखा गया था। It was totally absent in the society of India. तो it was came after the Britishers. वो कैसे डेवलप हुआ, ब्रिटिश के दिमाग में ये बात कैसे सेट हुई, उसको देखिए। That is the reason when in the 1857 struggle Hindu and Muslim came together, British government realized these things and tried to divide them and rule over India. देखिए, पहली बार अठारह सौ सत्तावन में उनको ये बात समझ में आई कि यहाँ पर सब लोग मिलकर लड़ रहे हैं, on the basis of religion they are not different although it seems. तो उन्होंने ये सारी चीज़ें अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में समझ में आई और उन्हें ये भी समझ में आया कि अगर इस इस तरह का संग्राम एक दो और हो गया तो भारत छोड़ना पड़ेगा। तो इन लोगों को जितने भी ग्राउंड में डिवाइड किया जा सकता है उतने ग्राउंड्स में, ये कोई दिमाग में नहीं था कि मुस्लिमों के ग्राउंड में। इसलिए आप देखिए सेपरेट इलेक्टोरेट के थ्रू उन्होंने सिखों को भी अलग करने की कोशिश की, जो दलित वर्ग है उसको भी अलग अलग करने की कोशिश की। और अगर यहाँ दस बीस साल और रह जाते तो और जाने कितने डिविजन्स बना के चले जाते। So they are not clear in the time of 1857, लेकिन उसकी सफलता जो होते होते रह गई अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट की, और उसको दबाने में जो उनको परेशानी उठानी पड़ी उसके आधार पर उन्होंने ये समझ लिया था कि अब सतर्कता की नीति के आधार पर ही चलना पड़ेगा। Government was tried to increase the differences between them, but at the time of Bengal division it came in the light. जब बंगाल का डिवीज़न हुआ सबसे पहले तब जो है उनके मन में क्या चल रहा है बात क्लियर हुई। हालाँकि उन्होंने प्रशासनिक कारण बताए उसके विभाजन के, लेकिन भारतीयों के दिमाग में ये बात बैठ गई कि रिलीजन कहीं ना कहीं ग्राउंड बन रहा है ईस्ट और वेस्ट बंगाल का, तो नो डाउट अंग्रेज हमको अलग करना चाहते। तो उस समय भी यूनिटी दिखी, जिस यूनिटी के साथ उन लोगों ने अपोज किया और बाद में उनको बंगाल विभाजन वापस लेना पड़ा। That was the victory of unity of India, Indian society.
लेकिन before this in 1909 Muslim League was formed in Dhaka. देखिए 1909 में मुस्लिम लीग बन गई है ढाका में और वो अपने आप को मुस्लिम, मुसलमानों का प्रतिनिधि संस्था होने का दावा भी करती है। उसकी कुछ बातें आप देखिए मुस्लिम लीग की। In 1909 when it was created in INC was established in 1885 and Hindu and Muslims both were taking part in the Congress. 1909 में ये बनी, अठारह में कांग्रेस बन चुकी थी और लगातार मुस्लिम्स लोग कांग्रेस में अपना स्थान बना चुके थे। मुस्लिम्स लोग कांग्रेस में अच्छी पकड़ बना चुके थे। नॉट टिल द 1900, ऐसा भी नहीं कि 1909 के बाद सब इधर आने लग गए मुस्लिम्स। हम देखने में आता है कि 1920 तक भी मुस्लिम लीग को कोई खास प्रतिनिधित्व मुसलमानों का नहीं मिलता। When League came to set some purpose of कुछ पर्पस उसने शुरू में रखे थे to increase the patriotism among Muslims and also demanded jobs for Muslim. छोटी छोटी कुछ साधारण बातें थी कि आप देशभक्ति भारतीयों के भारतीय मुसलमानों में भी जागृत करनी चाहिए और नौकरी के लिए उनको वो करना चाहिए, प्रमोट प्रमोट करना चाहिए। But still in Muslim League was not so popular. In 1913 they changed some objectives. Now the League tried to show uh, faithfulness towards the crown. कुछ 1913 में उन्होंने संशोधन किया और उस समय उन्होंने अंग्रेज़ों के प्रति स्वामी भक्त भक्ति भी दिखाने की कोशिश करी, क्योंकि कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों को लग रहा, मुसलमानों को ये लग रहा था, भारतीय मुसलमानों को, कि उनकी जो दूरी है अंग्रेज़ों से उसका फ़ायदा दूसरे लोग उठा रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपने आप को भी लॉयल बताने की कोशिश करी। At 1916 Mahatma Gandhi associated Muslim League and Congress till 1920 communalism is not spreaded. 1916 के अधिवेशन का आपको पता ही है कि किस प्रकार से महात्मा गांधी ने दोनों को, कांग्रेस के नरम और गरम दल को और मुस्लिम लीग को और इनको मिलाने की कोशिश की थी। और 1920 तक हम कहीं पर भी संप्रदायवाद के बहुत चिन्ह नहीं देखते हैं। 1920 के बाद स्टार्टिंग होती है to stop the to stop the Banga Bhang both came together because division was on the communal basis. ये चीज़ हमने देख ली थी। Muslim League was working in welfare of the Muslim, so in the reaction Hindu Mahasabha which started in 1950 also working in welfare of Hinduism. देखिए, जो चीज़ मुस्लिम कह रहे थे कि हम लोग मुस्लिमों के हित की बात कर रहे हैं, तो एक हिंदू महासभा जो कि धर्म के आधार पर वो ये कहने लगे कि अच्छा आप उनकी वेलफेयर कर रहे हैं, हम हिंदुओं के कल्याण के लिए बने हैं। After non cooperation movement some communal riots took place. For that Gandhi ji has taken the hunger strike for 21 days in 1924। 1920 के दशक में हम देखते हैं कि राइट्स चालू हो गए और ये उस स्पेशली उस समय चालू हुए जब गांधी जी ने एकदम से आंदोलन वापस किया, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बाईस के आसपास, तो कई सारे लोग नाराज़ हो गए। मैंने आपको बताया था अलग अलग संस्थाएं उन लोगों ने बना ली थी और इसी समय मुस्लिम लीग को भी मौका मिल गया था अपनी बात को रखने का कि मुस्लिम लीग कांग्रेस रिप्रेजेंट नहीं कर पा रही है, हमको इस समय आगे आना चाहिए। और फिर कुछ रॉयट्स उस पूरे दशक में हुए जिसका कि विरोध करने के लिए हंगर स्ट्राइक अनशन उन्होंने 21 दिन का करा, करा था 1924 में। Separate uh, electorate introduced by the English government was also a part of divide and rule. They wanted to make Indians weak and communal on communal ground. It was extended about Sikh also in 1932. देखिए सेपरेट इलेक्टोरेट की मैंने शुरू में ही आपको बताया, पृथक निर्वाचन पद्धति का मतलब होता है कि मुसलमान मुसलमान को वोट करेगा, हिंदू हिंदू को वोट करेगा और दलित दलित को वोट करेगा। तो इस तरीके की जो और उनके लिए सीट भी आरक्षित होगी। तो ये जो चीज़ है पृथक निर्वाचन पद्धति जिसका कि प्रारंभ किया था, वो एक गलत सी थी, इसमें सीटें आरक्षित हो जाती थी पर्टिकुलर किसी रिलीजन के लिए और फिर आप उसके ही, उसको, आप उस धर्म के हो तो आप उसे ही वोट कर सकते हो। सो उन्नीस सौ बत्तीस में उन्होंने सिख सिख धर्म में भी इस चीज़ को एक्सटेंड किया था। मैंने शुरू में ही बताया उनका कोई अभिमत एक धर्म से नहीं, उसको कई धर्मों के आधार पर भारत को तोड़ना था। Now in the election of 1937 Muslim League was not ready for the election. उसको ऐसा लग रहा था उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में कि गलत रिजल्ट आ सकते हैं, क्योंकि अभी तक भी कंप्लीट जिसको कहते हैं रिप्रेजेंटेशन मुस्लिम लीग को कांग्रेस जैसा प्राप्त नहीं हुआ था और वही हुआ। In this election Congress got 487 Muslim seats compare to Muslim League got only 110। तो चार सौ सत्तासी मुस्लिम सीट्स उठा गई कांग्रेस और केवल 110 मुस्लिम लीग को मिली। तो it was a totally a defeat of Mohammad Ali Jinnah. लेकिन आगे देखिए, after this election Mohammad Muslim League started to oppose the policies of the Congress as well as the British government which were not according to the its objectives. इसके बाद एक विरोध की नीति मुस्लिम लीग ने जिन्ना के नेतृत्व में प्रारंभ कर दी और इस विरोध की नीति में ये था कि जो भी करे अगर कांग्रेस या ब्रिटिश गवर्नमेंट, तो यदि मुस्लिमों का हित नहीं है उसमें तो उसको नकारते चले जाओ। और यही विरोध की नीति उसने काफ़ी लंबे समय तक, मतलब कैबिनेट मिशन तक इस विरोध नीति को चालू रखा है। When in the time of World War in 1939 Congress resigned from the General Assembly, uh, Muslim League celebrated. जब उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ और कांग्रेस के लोगों ने एग्जीक्यूटिव काउंसिल से रिज़ाइन किया विधान मंत्री परिषद से, तब इन लोगों ने इस बात को सेलिब्रेट भी किया था और thanks भी कहा था कि चलो मुक्ति दिवस है आज। These differences more increased when the 23rd of March 1940 Muslim League demanded for the Pakistan in Lahore अधिवेशन। देखिए यहाँ पर एक्सट्रीम पे पहुँच गया मुस्लिम लीग, पूरा फुल पावर में आ गया है और उसने अभी तक तो केवल मुस्लिमों के हित की रक्षा केवल मुस्लिम लीग करती है ये नारा दिया था। अब एक बात और स्पष्ट कर दी उसने कि 1940 में पाकिस्तान अलग होना चाहिए, मुस्लिमों का राज्य होना चाहिए और वो अलग होना चाहिए, ऐसा उसने लाहौर अधिवेशन में डिमांड कर दी। League demanded Pakistan for Muslims, British government also supported this demand by supporting Muslim League. ये चाह रहे थे अंग्रेज शुरू से ही, जब से वो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी लगा रहे थे और एट लास्ट वो उस जगह पे पहुंच भी गए तो अंग्रेजों ने उस बात का फुल समर्थन किया।
But you will see in the cabinet mission it was absent. देखिए कैसे इन नाइनटीन कैबिनेट मिशन आप लोगों ने पढ़ ही लिया है। In 1946 British government declare that new now the rule over India was going to an end and for this the interim government should be made. So by British India and princely state with British India and princely, उन्होंने कहा था कि हमें सत्ता का हस्तांतरण करना है, ट्रांसफ़र ऑफ पावर करना है, उसके लिए गवर्नमेंट होनी चाहिए जिसको हम सत्ता दें, तो उसके लिए उसको अंतरिम सरकार कहा गया। तो ये अंतरिम सरकार या अंतरिम गवर्नमेंट है, उसको उन्होंने कहा था कि ब्रिटिश पीपल, ब्रिटिश पीपल और प्रिंसली स्टेट, क्योंकि वो यही मान रहे हैं ना भारत में दो लोग हैं, ब्रिटिश पीपल है और प्रिंसली स्टेट है, तो दो ही तरह का डोमिनियंस है, तो दोनों लोगों को उस इंटरिम सरकार में पार्ट ले मिलेगा। लेकिन मुस्लिम लीग की चर्चा उसमें नहीं हुई। Muslim League in Pakistan was not given in this mission and it was a fail, failure of the Muhammad Ali Jinnah. So because of this league started direct action on 16th of August 1946 and they started riots all over the all over India. इसलिए उन्होंने प्रत्यक्ष कार्यवाही इसको कहा जाता है। सोलह अगस्त 1946 को जब उन्हें लगने लगा कि हाथ से सब कुछ निकला जा रहा है, पाकिस्तान नहीं मिल रहा है, तो 16 अगस्त 1946 को उन लोगों ने प्रत्यक्ष कार्यवाही चालू कर दी, जिसमें कि पूरे भारत भर में दंगे फैलने लगे। एक्शन का रिएक्शन होता है, तो अगर एक तरफ से शुरू होता है तो दूसरा धर्म भी चालू कर देता है, तो राइट्स पूरे ऑल ओवर इंडिया होने लगे। Finally on the twenty February nineteen forty seven the prime minister of England, या सेवन लिखना भूल गई हूँ मैं, लिख लेना बच्चों, England declared the before June 1948 they would give India free, freedom. तो 20 फरवरी 1947 को प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंग्लैंड ने ये डिक्लेयर कर दिया कि किसी भी हालत में जून 1948 से पहले भारत को स्वतंत्र कर दिया जाएगा। And planning of Lord Mountbatten had given the proposal of two countries India and Pakistan. और फिर 48 तक भी नहीं गई बात, माउंटबेटन के साथ में एक प्लानिंग भेजी, एक प्रपोजल भेजा जिसमें दो राष्ट्रों का अस्तित्व मान लिया गया फाइनली। और 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हुआ in the cost of partition division as Pakistan. Hence we see that communal communalism started in the uh, decade of 1920 and completed with the division of India. Uh, and after division many kills uh, killed in the riots. This fire of uh, communism was continued for some more years after the independence. देखिए आफ्टर इंडिपेंडेंस जो माइग्रेशन का दौर था उसमें भी हम राइट्स को देखते हैं। राइट डिवीजन के साथ ख़त्म हो गया ऐसा नहीं है, लेकिन डिवीजन के साथ मुस्लिम लीग की जो इच्छा थी, मोहम्मद अली जिन्ना की जो इच्छा थी पाकिस्तान निर्माण की, वो हो गई। जब माइग्रेशन हुआ भारत से पाकिस्तान और पाकिस्तान से भारत में, उसमें जाने कितने लोग हिंदू और मुस्लिम दोनों ही मारे गए। तो these are the result of communalism politics. तो वो पॉलिटिक्स जो 1920 के दशक में प्रारंभ हुई थी वो 1947 में डिवीज़न के साथ ख़त्म हुई और आगे आने वाले कुछ वर्षों तक भारत में ये पॉलिटिक्स Communalism बेसिस राइट्स जो थे वो और भी चलते रहे, धीरे धीरे इनमें कंट्रोल हो सका। So this is the sufficient for the today's lecture बेटा बच्चों, और इसका बना लेना आप लोग।